अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम कंटिन्यू करेंगे elbow and forearm pathologies को। अब हम स्टार्ट करेंगे नर्व इंट्रैपमेंट प्रॉब्लम से। नर्व्स हमारे पास elbow में कौन कौन सी होती हैं? Median nerve, radial nerve and ulnar nerve. ठीक है। अब नर्व की अगर कंप्रेस हो रही हैं या इंट्रैप हो रही हैं तो उनके लिए वो ऑकवर्ड प्लेसेस में ही होंगी और वहाँ पर हमारे पास या तो टेंडन के बीच में हो सकती है या बोन के ऊपर आ सकती है या बोन के बीच में आ सकती है, लिगामेंट्स के नीचे कंप्रेस हो सकती है। ठीक है, पिंच भी हो सकती है, रब भी हो सकती है। और अगर ये हो जाए कंप्रेशन या इंट्रैपमेंट तो उसके जो हमारे पास टिपिकल नर्व इंजरी के सिम्टम्स होते हैं वो ही आएंगे, पेन, पैरेस्थीसिया एंड वीकनेस, ठीक है, नमनेस, ये सारी चीज़ें। अब हमारे पास अल्नर नर्व यहाँ सप्लाई कर रही होती है, मीडियन नर्व की डिस्ट्रीब्यूशन ये होती है, और हमारे पास जो रेडियल नर्व होती है वो opposite side of the hand, मतलब जो डॉर्सम ऑफ the hand होता है वहां पर सप्लाई कर रही होती है। अल्नर नर्व की कंप्रेशन होती है हमारे पास क्यूबिटल टनल में। ठीक है, ये अल्नर नर्व पास कर रही है ह्यूमरस और अल्ना के बीच में से, यहाँ पर इसकी कंप्रेशन हो जाएगी, इधर ये बोन के बीच में होगी और ये फ्लेक्सर कार्पाई अल्नारिस मसल के बीच में होगी, उसके टेंडन में। ठीक है, ये हमारे पास मीडियन नर्व की कंप्रेशन हो रही है, ये बेसिकली प्रोनेटर मसल्स के बीच में इसकी जो है वो कंप्रेशन हो रही होती है, उसके नीचे कंप्रेस हो जाती है। रेडियल नर्व की कंप्रेशन हमारे पास होती है या तो रेडियल टनल में, जो क्यूबिटल टनल के बिल्कुल अपोजिट आता है, क्यूबिटल टनल इसको कहते हैं, रेडियल टनल इसको कहते हैं, या तो ये रेडियल टनल में हो रही होती है या ये गायंस कैनाल में हो रही होती है। हेयर यहाँ पर जो पिंकी के साथ नीचे जगह होती है गायंस कैनाल, यहाँ हो रही होती है, और ये हमारे पास क्यूबिटल टनल है। Then हम पढ़ते हैं कि इसके elbow में जॉइंट रिलेटेड कौन से प्रॉब्लम्स आ सकते हैं। रूमेटॉइड अर्थराइटिस आ सकता है, ठीक है, ये इन्फ्लेमेटरी अर्थराइटिस होता है, और इसमें हमारे पास जॉइंट डिस्ट्रक्शन तो हो रही होती है लेकिन साथ इरोजन भी हो रही होती है। ठीक है, फिर यहाँ पर ये स्मॉल जॉइंट्स को बेसिकली अफेक्ट करता है, तो elbow में ये भी रेयर होता है। सिमेट्रिकल होता है, यानी कि अगर एक elbow में होगा तो साथ दूसरी elbow में भी होगा। अब अगर elbow में हो रहा है तो यहाँ क्या होगा कि जो रेडियल हेड है ना, रेडियस का जो हेड है वो अपनी रेगुलर पोजीशन से बाहर आ जाएगा और वो फिर elbow की एनाटमी को खराब कर देगा, लाइक this, वो अपनी पोजीशन से बाहर आ गया है। Then हमारे पास ओस्टियोआर्थराइटिस है। ओस्टियोआर्थराइटिस हमें पता है क्योंकि वो वेट बेयरिंग जॉइंट में कॉमन होता है और elbow weight bearing joint नहीं है, इसलिए यहाँ रेयर होता है। तो जिन पेशेंट्स में ओस्टियोआर्थराइटिस होता है उनको पेन कब फील होगा? जब वो टर्मिनली फ्लेक्स करेंगे या टर्मिनली एक्सटेंड करेंगे अपने जॉइंट को, मतलब फुल रेंज ऑफ मोशन में उन्हें पेन होगा। और ओस्टियोआर्थराइटिस से रिलेटेड हमें चीज पता है कि वहां पे हमें ओस्टियोफाइट्स मिलते हैं, ठीक है, वो हमें मिलेंगे एक्सरे में। Then हम देख रहे हैं कि ह्यूमरो अल्नर जॉइंट के पास हमें ओस्टियोफाइट्स जो है वो लार्ज नंबर मिल रहे हैं, और क्योंकि वो ओस्टियोफाइट्स हैं, बोन के फ्रेगमेंट है, तो वो मे बी ऐसा हो कि वो अल्नर नर्व को कंप्रेस कर दें। Then आता है पोस्ट इमोबिलाइजेशन कैप्सुलर टाइटनेस, यानी कि एक दफा इमोबिलाइज कर दिया आपने elbow को किसी भी वजह से, अब उसके बाद जो कैप्सुलर पैटर्न था उसके अंदर रिस्ट्रिक्शन आ गई, ठीक है, कोई किसी भी डीजनरेटिव जॉइंट डिजीज के बाद होती है, लेकिन ये रेयर होता है, ठीक है। अब उनकी elbow में ये ज्यादा होगा जिनकी elbow में, जिनकी elbow जो हमारे पास इमोबिलाइज होती है और बार बार इमोबिलाइज हो रही होती है ड्यू टू एनी रीजन, ठीक है। कॉमन इंजरीज हमारे पास वैसे आर्म और फोर आर्म की क्या हो सकती हैं, या तो फ्रैक्चर हो सकता है, elbow की डिसलोकेशन हो सकती है, ठीक है, पोस्टीरियर डिसलोकेशन हमारे पास कॉमन होती है। इसकी हम हिस्ट्री किस तरह लेते हैं, पेशेंट को इंजरी कब हुई थी उसकी डेट नोटिस करना कि क्योंकि डेट से कब तक इमोबिलाइज रहा है वो भी हम देखेंगे, ड्यूरेशन ऑफ इमोबिलाइजेशन, क्या इंजरी के बाद कोई सर्जरी हुई थी स्प्लिंटिंग वगैरह के लिए वो भी देखेंगे। अब जिस दिन आपका स्प्लिंट्स या इमोबिलाइजेशन या कास्टिंग रिमूव हुई थी वो भी डेट हम नोट करेंगे, ठीक है। फिर ये भी देखेंगे कि क्या इंजरी हुई थी या इमोबिलाइजेशन के बाद आपको कोई वेस्कुलर डिसफंक्शन हुआ था, कोई वेजल वगैरह कंप्रेस हो गई हो, एनी सॉर्ट ऑफ एडिमा और एनीथिंग जो कि वेजल या नर्व रिलेटेड हो, कोई कॉम्प्लिकेशन आई हो। फिर हमने रीमोबिलाइजेशन का उनसे पूछना है कि आपने रीमोबिलाइज भी करवाया था, एंड then हमने असेस करना है कि उसकी फंक्शनल डिसेबिलिटी कितनी है। आपके पास पेशेंट बैठा हुआ है, आप उसे विदाउट टचिंग आप पहले चेक करिए कि वो अपनी एडीएल्स किस तरह परफॉर्म कर रहा है। Then हम फिजिकली एग्जामिन करेंगे पेशेंट को और इसमें हम देख रहे हैं कि कैप्सुलर पैटर्न के अंदर लिमिटेशन ऑफ मोशन हो रहा है, रिफ्लेक्स सिम्पैथेटिक डिस्ट्रॉफी हो रहा है, यानी उसे पेन हो रहा है और कैप्सुलर पैटर्न के अंदर वो फ्लेक्शन एक्सटेंशन जो हमारे पास है वो परफॉर्म नहीं कर पा रहा। इसके की साइंस ये होते हैं कि कैप्सुलर रिस्ट्रिक्शन आ रही है, कैप्सुलर पैटर्न में मूवमेंट नहीं हो पा रही है। अब यहाँ पे वेस्कुलर डिसफंक्शन था तो generalised oedema of forearm and hand होगा। फिर आपको स्किन और नेल्स में ट्रॉफिक चेंजेस मिलेंगे। स्किन आपकी जो है या तो बहुत ज़्यादा ग्लो कर रही होगी, इसी तरह आपके नेल्स भी जो है वो ग्लो कर रहे होंगे। आपकी स्किन स्किन जो है या तो वो हाइपोहाइड्रोसिस में होगी या हाइपर हाइड्रोसिस में होगी। सियानोटिक अपीयरेंस भी हो सकती है, ब्लूइश, ब्रिटल और रिजिड नेल्स होंगे, ठीक है। अब इसमें हमने इमोबिलाइजेशन के साथ प्रिवेंटिव मेजर्स लेने होते हैं। वो ये होते हैं कि जो आपका जॉइंट इमोबिलाइज है उससे प्रॉक्सिमल और डिस्टल जितने फ्री जॉइंट्स होंगे ना, हम उनको फ्री एक्सरसाइजेज उनमें करवाएंगे, एक्टिव एक्सरसाइजेज, ठीक है। कोलीज फ्रैक्चर के केस में रिस्ट अगर इमोबिलाइज है ना तो आप उसमें elbow की मूवमेंट्स करवाएंगे ताकि आपका कोई बाकी के प्रॉब्लम्स ना जनरेट हो, आपका दूसरा जॉइंट वेस्टिंग में ना जा रहा हो। फिर हम बोनी फ्रेगमेंट्स को चेक करेंगे कि वो मैल अलाइन तो नहीं है, क्योंकि अब जाहिर सी बात आपका कोई प्रॉब्लम हुआ है, फ्रैक्चर वगैरह हुआ है, तो हमने देखना है कि जो बोन टूटी है क्या वो मैल अलाइन हुई है, ठीक है। इसको हम चेक करते हैं सुप्राकॉन्डाइलर फ्रैक्चर और कोलीज फ्रैक्चर के केसेस में। हम इसको किस तरह चेक करेंगे, कैरिंग एंगल हमने जो बात की थी पहले, कैरिंग एंगल को हम ऑब्जर्व करते हैं, वहां से हम ये डिटेक्ट करते हैं कि हमें स्ट्रक्चर अलाइनमेंट मिल रही है कि नहीं मिल रही। एक अलाइनमेंट में है, एक सिमेट्री में स्ट्रक्चर है, ठीक है। इस इन केसेस में क्या होता है कि अगर मैल अलाइनमेंट है ना तो वहां पर मीडियल एपिकॉन्डाइल जो है वो लेटरल एपिकॉन्डाइल से ज्यादा हायर होगा, ठीक है। और ओलिक्रेनन जो है वो मीडियली आ रहा होगा, जबकि ओलिक्रेनन जो है वो मिडल में होता है, ठीक है, वो मीडियली आ रहा होगा, मीडियल साइड पर डिसलोकेट हो रहा होगा। और यहाँ पर हमें ब्रेकियालिस कंट्यूजन भी मिल सकती है, ब्रेकियालिस मसल के ऊपर हमें आ, जो है वो ब्लड का वो भी मिल सकता है।
देन uh, हम देख रहे हैं कि अगर इस तरह का कोई केस होता है, हम फ्लेक्सर मसल्स को जो है वो स्ट्रेच कर रहे हैं, तो इन केसेस में हमने उसको विगरस स्ट्रेचिंग नहीं देनी है, ठीक है। इसमें एक्सेप्शन है कि अगर रिस्ट्रिक्शन हो रही है elbow एक्सटेंशन में तब हम उसको फ्लेक्शन में स्ट्रेचिंग दे सकते हैं विगरस, लेकिन अदरवाइज हम उसको नहीं देंगे। फिर हमने इन्फ्लेमेशन देखनी है ब्रेकियालिस मसल में। अब ब्रेकियालिस जो मसल होता है वो हमें पता है कि बाइसेप्स के नीचे लाया करे तो उसकी हमें बेली तो नहीं मिलेगी, लेकिन अगर हम उसको हीमाटोमा के लिए पेल्पेट कर सकते हैं और distal brachial brachialis muscle belly हम पेल्पेट कर सकते हैं, वहां पर हमें टेंडरनेस भी मिल सकती है और हीमाटोमा भी मिल सकता है। इसको मैनेज हम किस तरह करेंगे? एक्यूट है, ऑब्वियसली पेशेंट आपके पास आया तो वो सिर्फ अपनी एडीएल्स की वजह से नहीं आया, वो इस वजह से आया कि उसे पेन था। आप उसका पेन रिलीव करेंगे आइस सुपरफिशियल हीट से, ठीक है, उसकी रेंज ऑफ मोशन को मेंटेन कर रहे हैं, grade one two joint play movements दे रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा आप उसकी गार्डिंग को, जो मसल गार्डिंग हो रही थी उसकी रिस्ट्रिक्शन की वजह से, क्योंकि बाकी जॉइंट्स आपके कंपनसेशन में काम कर रहे होते हैं, वो भी उसको भी हमने डील करना है। देन आपने स्ट्रेंथन करना है अफेक्टेड जॉइंट्स को, ठीक है। आइसोमीट्रिक्स हम दे रहे थे एक्यूट स्टेज में, डायनेमिक नहीं होती है, आइसोमीट्रिक एक्सरसाइज होती है। देन क्रोनिक स्टेज में हम कैप्सुलर टाइटनेस के लिए अल्ट्रासाउंड दे रहे हैं, ठीक है। ये भी हो सकता है कि हम कैप्सुलर स्ट्रेचिंग भी करवा रहे हैं अल्ट्रासाउंड के साथ, कि आप अल्ट्रासाउंड देते हैं देन आप स्ट्रेच करवाते हैं। होम प्रोग्राम आप दे रहे हैं स्ट्रेचिंग के लिए एंड होम प्रोग्राम आप दे रहे हैं स्ट्रेंथनिंग के लिए, जिसमें आपकी flexibility, endurance and eccentric control program आ जाता है, वहां पर आप इसेंट्रिक स्ट्रेचिंग करवाएंगे। देन क्यूबिटल टनल सिंड्रोम आ जाता है, हमें पता है ulnar nerve cubital tunnel syndrome में प्रेजेंट होती है, उसकी ये अल्नर न्यूरोपैथी होगी, ठीक है, elbow रीजन में, और ये मोस्ट कॉमन होती है क्यूबिटल टनल में। और यहाँ पर हमने बात की थी कि फ्लेक्सर कार्पाई अल्नारिस मसल होता है जिसके टेंडन के नीचे जो है वो कंप्रेस हो जाती है nerve. Cubital tunnel is common specially after prolonged flexion of the elbow. अगर आप ज्यादा देर elbow को फ्लेक्स किए रखते हैं तब ऐसे हो सकता है कि आपकी अल्नर नर्व कंप्रेस हो जाए। लिगामेंटस लैक्सिटी की वजह से हो सकती है, हाइपर फ्लेक्स्ड elbow पोस्चरिंग की वजह से हो सकती है। इसको असेस हम किस तरह करेंगे कि हमने सिम्टम्स देखने हैं। अब हमें पता है कि नर्व का कोई प्रॉब्लम होता है तो उसके बेसिक सिम्टम्स होते हैं, पेन, पैरेस्थीसिया, ठीक है, सेंसरी डिस्ट्रीब्यूशन में आ रहा है। इसके अलावा मोटर डिस्ट्रीब्यूशन का क्या है हमारे पास के मसल में वीकनेस हो रही है तो क्लमजीनेस आएगी, hyperesthesia, numbness, complaints of muscle cramping, क्योंकि वहां पर प्रॉपर जो है सप्लाई नहीं हो रही, नर्व सप्लाई। पेन जो है आपका वो फोर आर्म में रेडिएट करेगा, फोर आर्म से सॉरी elbow में रेडिएट कर जाएगा, ठीक है। मसल क्रैम्पिंग होगी, आपको डल एक होगा आफ्टर एक्टिविटी एट रेस्ट, और आप जब काम करेंगे, आप कोई एक्टिविटी परफॉर्म कर रहे हैं तो तब आपके सिम्टम्स एग्रावेट कर जाएंगे और रेस्ट पे वो रिलीव हो जाएंगे।
अ, हमारे पास ये जो हाइपोथिनार एमिनेंस होती है, हाइपोथिनार मसल, इसकी वेस्टिंग होगी क्योंकि हमें पता है ये इस जगह पर ये रीजन होता है हमारे पास अल्नर नर्व की सप्लाई का, और एडक्टर मसल्स ऑफ थंब हमारे पास वीक होंगे। हैंड में आपको क्लॉ फील होगा रिंग और मिडल फिंगर में। इसके अलावा क्या होता है कि आपका जो सबसे पहला की साइन होता है अल्नर नर्व कंप्रेशन का, वही होता है कि आपकी पिंकी जो है ना, लिटिल फिंगर, वो एडडक्ट नहीं होगी, यानी मिड लाइन के पास वो आप उसको मूव नहीं कर पाएंगे। ग्रिपिंग में प्रॉब्लम आएगा, थंब और इंडेक्स फिंगर की पिंच में प्रॉब्लम आएगा, आप थंब से इंडेक्स फिंगर को पिंच नहीं कर पाएंगे, ठीक है। Then आपके हैंड की सेंसेशंस डिस्टर्ब होंगी। इसमें हम टेस्ट करते हैं पॉजिटिव elbow flexion test, ठीक है। Elbow फ्लेक्स करेंगे तो वहां पे आपको पेन फील होगा, वो पॉजिटिव आएगा। टीनल साइन हम इसमें टेस्ट करते हैं, वो भी पॉजिटिव आएगा। यहाँ पर हमारे पास क्या होता है कि अल्नर नर्व के ऊपर क्यूबिटल टनल के लेवल पे प्रेशर डेवलप हो रहा होता है, तो वो फिर जब प्रेशर होता है तो वहां पर आपको सेंसरी सिम्टम्स फील होते हैं, जैसे पेन, पैरेस्थीसिया, वीकनेस, ये सारा आपको along the course of ulnar nerve feel होंगे। अपर लिम्ब टेंशन टेस्ट करेंगे, elbow हाइपरफ्लेक्शन करवाएंगे तो उसमें हमें ये फील होंगे सिम्टम्स। और नर्व कंडक्शन और ईएमजी टेस्ट जो है वो फर्दर डायग्नोसिस को कंफर्म करने के लिए हम करेंगे यूज। Then हमारे पास आगे management. Management में हमने कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट में आपको पता है क्या करना होता है। सबसे पहला काम हमारा होता है कि हमने पेन रिलीफ करना है, वो फिजिकल एजेंट से करें, यहाँ पर एक्स्ट्रा रेस्ट देना है, ठीक है। आपने पेशेंट को गाइड करना है कि उसने जो एक्टिविटीज एग्रावेट करी है, जो पोस्चर एग्रावेट कर रहा है उसकी सिम्टम्स को, वो उसने अवॉइड करना है। Soft elbow elbow pad use कर सकते हैं, ठीक है। आप वो एक्सरसाइजेस करवा सकते हैं जो कि फ्लेक्सिबिलिटी को इंक्रीज कर रही है, और नर्व मोबिलाइजेशन करवाएंगे, सॉफ्ट टिश्यू मैनिपुलेशन करवाएंगे। सर्जिकल ट्रीटमेंट भी हो सकता है कि अल्नर नर्व की ट्रांसलोकेशन कर दी जाए, ठीक है, कि उसको उसकी जगह से मूव किया जाए। Then medial epicondyle की एक्सीजन भी हो सकती है ताकि वो उसके नीचे कंप्रेस ना हो। इसके अलावा फ्लेक्सर कार्पाई अल्नारिस के टेंडन की डिवीजन भी हो जाती है, ठीक है, ताकि वो वहां पर भी कंप्रेशन ना हो। Then radial head subluxation आगे से नर्स मेड्स elbow बोलते हैं क्योंकि छोटे बच्चों में बहुत कॉमन होती है। अब जब चार से पांच साल का बच्चा होता है तो उसमें रेडियल हेड और अल्ना के बीच में प्रॉपर फ्यूजन नहीं हुई हुई होती रेडियो अल्नर ज्वाइंट में। तो अगर यहाँ पर आप लॉन्गिट्यूडनल ट्रैक्शन या वर्टिकली आप उसका बाजू खींचते हैं बच्चे का, तो उसका जो एनुलर लिगामेंट होता है वो पार्शली इंट्रैप हो जाता है रेडियो ह्यूमरल ज्वाइंट के अंदर, ठीक है। यहाँ पर पेशेंट आपके पास आता है तो वो बहुत ज़्यादा उसको पेन होता है और वो उसने अपनी आर्म को प्रोनेटेड पोजीशन में होल्ड किया हुआ होता है। अगर आप उसको ना रोटेट करेंगे सुपिनेटेड पोजीशन में लाने के लिए तो आपको क्लिकिंग या पॉपिंग साउंड एक फील होगी जो जो कि होगी रेडियल हेड की, वो अपनी जगह पर वापस मूव कर रहा होगा, ठीक है। जब आप उसको सुपिनेट कर देंगे प्रॉपर और आपको वो क्लिकिंग साउंड फील हो जाएगी तो इसका क्या मतलब है कि अब उसका रेडियल हेड रिड्यूस हो गया अपनी जगह पे वापस और फिर उसको पेन रिलीफ भी हो जाएगा और एडीएल्स भी वो अपने कर सकेगा। मीडियल टेंशन ओवरलोड सिंड्रोम, यहाँ पे हमारे पास होता है मीडियल कोलेटरल लिगामेंट की इंजरी। इसको हम ट्रायड बोलते हैं because इसमें कोलेटरल लिगामेंट की इंजरी में तीन चीजें हमारे पास जो है वो अफेक्ट हो रही होती है। Posterior medial joint capsule, ulnar nerve and medial collateral ligament, ठीक है। ये इंजरी अब उसी तरह ओवरहेड एथलीट्स में हो रही है जो थ्रोइंग करते हैं, हिटिंग करते हैं, रैकेट स्पोर्ट्स खेलते हैं, यंग में भी हो रही है, अडल्ट में भी हो रही है, ठीक है। ये हमारे पास ट्रॉमेटिक इंजरी होती है जहां पर हमारे वेल्गस थ्रस्ट लग रहा है elbow के ऊपर, यानी कि अंदर की साइड पे थ्रस्ट लग रहा है। Valgus gum means inner side, ठीक है, गम चिपकाती है वो, तो हम इसको इनर साइड से याद रखेंगे। इसकी हम हिस्ट्री किस तरह ले रहे हैं कि ग्रेजुअल ऑनसेट ऑफ सिम्टम्स है, पॉपिंग सेंसेशन फील हो रही है, medial side of the elbow में पेन होगा। ये पेन जो है ना, ये जब आप रेस्ट पर होंगे तो कोई एक्टिविटीज नहीं परफॉर्म करेंगे तब आपको पेन फील नहीं होगा। Over time medial elbow pain में भी accompanied by ulnar nerve irritability, ulnar nerve irritability भी कॉज कर सकता है। पोस्टीरियर elbow पेन और ओलिक्रैनन इंपिंजमेंट की वजह से भी आपको ये पेन हो सकता है, ठीक है। देन हमने एग्जामिन करना है। एग्जामिन हम करेंगे तो हमें पहले तो इफ्यूजन मिलेगी जॉइंट के ऊपर, ठीक है। इसके अलावा एक्सटेंशन और सुपिनेशन में प्रॉब्लम मिलेगा, ठीक है। रेंज ऑफ मोशन डिक्रीज होगी, टेंडरनेस होगी अल्नर कोलैटरल लिगामेंट पे, रेजिस्टेड फोर आर्म प्रोनेशन में जो है वो पेन होगा, फिस्ट आप नहीं बना सकेंगे उसमें भी पेन होगा। टेस्ट हम कर रहे हैं तो वहां पर वेल्गस स्ट्रेस टेस्ट कर रहे हैं और वेल्गस एक्सटेंशन ओवरलोड टेस्ट कर रहे हैं। और इसकी management कैसे होगी, इसी तरह हम पेन को रिड्यूस करेंगे और नॉर्मल रेंज ऑफ मोशन हमने मेंटेन करनी है फ्लेक्सर्स और प्रोनेटर्स की, बिकॉज हमें पता है कि यहाँ पर हमारे वो अफेक्ट हो रहे हैं। और हमने कंसेंट्रिकली एंड इसेंट्रिकली दोनों तरीकों से प्रोनेटर और सुपिनेटर को स्ट्रेंथन करना है, मतलब isometrics and concentric and eccentric exercises, ठीक है। ग्रिप एक्सरसाइजेस करवाएंगे हम क्योंकि ग्रिपिंग हमारे पास यहाँ वीक हो रही थी। प्रोग्रेसिव स्ट्रेंथनिंग प्रोग्राम करवाएंगे एक्सटेंसर एंड फ्लेक्सर्स का using high repetition, low weight, isotonic and isokinetic programs. So here हमारा elbow and forearm pathologies complete हो गया है। I hope you you will understand it.